आज हम बनाएंगे बकरे का मीट, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। बकरे का मीट हर किसी को पसंद आता है क्योंकि इसकी टेस्ट ही इतनी अच्छी आती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे कैसे बनाया जाता है हम शुरू करते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर मैंने ले लिया है 700 ग्राम mutton, जो कि यहाँ पर मैंने कुछ पीसेस और कुछ कलेजी भी रखवाए हैं और साथ में कुछ मैंने इस पर चर्बी भी डलवाए हैं। जो mutton की फ़ैट होती है ना, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो वो भी मैंने ऐड करवाया है। तो चलिए फिर इसे अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर जो पीसेस है, छोटे-छोटे पीसेस करवा रखी है और आप देख सकते हैं ये रान की पीस है। ये देखिए इस तरीके से हमें अच्छे से इसे क्लीन एंड वॉश कर लेना है और पानी को निथारते हुए, निचोड़ते हुए हम इसे एक प्लेट पर निकालेंगे इस तरीके से। और जैसे कि मैंने आपको बताया, मैंने कुछ कलेजी की पीसेस और एक्स्ट्रा, अ, फैट भी डलवाया है ना, इससे जो ग्रेवी वगैरह है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और इसी तरीके से मैंने सारे mutton को धो करके जो है 3 से 4 पानी अच्छे से धो लिया और साइड रख लिया। और ये देखिए चर्बी में मैंने अलग से इसे कटोरी में रखा है क्योंकि हम इसका बाद में यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर प्याज की कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 5 मीडियम साइज़ के प्याज और उसे हमें पतले पतले इस तरीके से स्लाइस में कट कर लेनी है। जो बीज होती है ना, बीज वाली भाग जो होती है प्याज की गांठ, वो हम निकाल दें। इससे इसकी स्लाइस जो है ना बहुत आसानी से इस तरीके से खुल जाती है। प्याज को हम इस तरीके से मैश करेंगे ना, वो अलग-अलग कलियां उसकी निकलते जाएगी। इस तरीके से करने से प्याज बहुत अच्छे से सभी साइड से बराबर पकती है। तो उसके बाद जो हमने mutton को धो करके साइड रखा था उसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक मिक्सिंग बॉल में। उस पर डाल देंगे 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1 चम्मच धनिए का पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और साथ ही हम 1 चम्मच सरसों का कच्चा तेल डालेंगे और करीबन एक प्याज के बराबर एक मुट्ठी मैंने यहाँ पर कटा हुआ प्याज ऐड किया है। इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये प्रोसेस आपको receipe बनाने के आधे घंटे पहले करके रख लेनी है ताकि मसालों का जो फ्लेवर है ना mutton पे बहुत अच्छे से समा जाए। जब आप इस receipe को खाएंगे ना बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ऐसे बनाने से। तो हम इसे ढक करके रेस्ट पे रखते हैं आधा घंटे। और आधा घंटा हो चुका है। मैंने यहाँ पे गैस पे रख दिया कुकर। कुकर पे डाल दिया 2 बड़ा चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल में डाल देंगे हम प्याज जो हमने काट कर रखा था ना, बस वही प्याज हम यहाँ पर ऐड करेंगे और प्याज को अच्छे से मिक्स करके मीडियम टू लो फ्लेम पे उसे फ्राई करेंगे। और प्याज को हमें अच्छे से पकाना होगा। प्याज का कलर जो है ना एकदम से चेंज हो जाए उस स्टेज तक हमें प्याज को पकाना है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी प्याज बहुत अच्छे से कुक हो चुकी है। ये देखिए बहुत अच्छे से पक गई है, कलर भी इसकी बहुत अच्छी आ गई है।
बस उसे तेल को निथारते हुए हमें डायरेक्ट डाल देना है मिक्सर जार में। और प्याज जैसे ही ठंडी हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 12 से 15 लहसुन की कलियाँ, 2 इंच अदरक का टुकड़ा और डालेंगे इस पर चार हरी इलायची, आठ से दस काली मिर्च, छः से सात लौंग और इस पर डालेंगे जावित्री। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे पत्थर फूल। पत्थर फूल ज़रूर ऐड करें, बहुत अच्छी खुशबू आती है। दो बड़ा चम्मच पानी डाल करके इसका एकदम फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे इस तरीके से। और ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला हमारा यहाँ पर बहुत अच्छे से पिस गया है। ये देखिए एकदम बारीक पिसा है। इस receipe में इसी तरीके का मसाला ही पिसा हुआ रखें, इससे ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी। उसी ऑयल पे हम डाल देंगे एक तेज़पत्ता जिसे मैंने बीच से कट कर लिया और उसे एक मिनट के लिए जला लेंगे। और जो हमने मसाला अभी पीस कर रखा ना, बस वो ऐड करेंगे। साथ ही हमने जार पर ज़रा सा पानी और डाल के उसे भी खंगालते हुए डाल दिया और इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम अभी मैंने मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम पे मसाले को अच्छे से भूनेंगे, अच्छे से पकाएंगे ताकि इसका जो पानी है ना वो एकदम अच्छे से कम हो जाए। और ये देख सकते हैं पानी अच्छी खासी कम हो चुकी है। मसाले बहुत अच्छे से देखिए ऑयल सेपरेट होने लगी है, है ना। मसाले बहुत अच्छे से यहाँ पे हमारी भुन रही है। तो इसी स्टेज पे हम इस पे ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। एक बड़े साइज का टमाटर है जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया, उसे भी डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे भी टमाटर को अभी हमें पकाना है, अच्छे से गलाना है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, टमाटर भी हमारी बहुत अच्छे से यहाँ पर कुक हो चुकी है, है ना। टमाटर जो है गल चुकी है, इतना ही टमाटर को हमें पकाना है। और मसाले के अच्छे से भूनने के बाद, अच्छे से पकने के बाद हम इस पे ऐड करेंगे जो कि mutton हमने मिक्स करके मसालों के साथ रखा था, बस यहाँ पर हमें वो ऐड कर देनी है इस तरीके से। और अच्छे से हमें पूरा जो है mutton को यहाँ पर मसालों के साथ डाल देना है। और हम इसे पकाएंगे फिर से लो फ्लेम पे। mutton का अपना पानी होता है, पानी जैसे जैसे निकलेगा mutton पकता जाएगा और mutton का जो मसालों का जो फ्लेवर है वो mutton पे और भी अच्छे से समाता जाएगा। आपने mutton की तो अनेकों बार receipe बनाई होगी और कई बार खाई होगी, पर दोस्तों एक बार आप ये receipe ट्राई करिएगा, सच में दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसकी टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होती है, बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट टेस्ट आती है। तो इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना सुझाव हमारे साथ शेयर करिएगा। mutton को जैसे जैसे मैंने भूना वैसे वैसे mutton से पानी छूटता गया और पकता गया। और आप देख सकते हैं ऑयल भी स्टार्ट हो गई है सेपरेट होनी। जैसे जैसे हम भून रहे हैं ना, ऑयल भी सेपरेट होनी स्टार्ट हो गई है। फिर से हमें उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और क्योंकि जो मसाले हैं ना वो थोड़े से थिक हैं, तो मसाले नीचे से जले ना, इस वजह से आपको कंटिन्यू बार-बार इसे चम्मच चलाते रहना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे mutton का फैट जो कि हमने अलग से कटोरी पे रखा था, वो ऐड करेंगे और मसालों के साथ अच्छे से फिर से इसे mutton के साथ मिक्स करेंगे।
फ़ैट को बाद में ही यूज़ करें, इससे ना फ़ैट बहुत ज़्यादा गलती नहीं है, बहुत अच्छे से पक जाएगी और इससे बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं निकलेगी। आपकी जो फ़ैट है एकदम साबुत की साबुत रहेगी इस टाइम ऐड करने से, क्योंकि mutton जो है सिक्सटी परसेंट तक अच्छे से पक गई है, फोर्टी परसेंट अभी और पकाना है। तो मैंने उस पर हरा धनिया अभी और डाल दिया, आगे हम और डालेंगे, पर अभी हरा धनिया डालने से ना mutton पे भी बहुत अच्छा सा उसका फ्लेवर समा जाता है। और डाल दिया यहाँ पर मैंने आधा गिलास पानी। पानी डालकर अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना इस तरीके से, ये देखिए। और हम इसे लिड लगाकर पकाएंगे करीबन तीन से चार बिसिल आने तक। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे कुकर की ये चौथी बिसिल है और मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे दिया है। और जैसे ही इसकी प्रेशर रिलीज़ हुई, बस मैंने इसकी लिड हटाई। वाह, इतनी अच्छी खुशबू आई जैसे मैंने इसकी लिड हटाई। और आप mutton देख सकते हैं अभी भी खौल रही है। बस ऊपर से मैंने यहाँ पर हरा धनिया डाल दिया और बहुत ही ज़्यादा शानदार muttoncurry की ये receipe बन करके तैयार हुई है। ग्रेवी देख सकते हैं बहुत ही अच्छी बनी है, ना बहुत ही ज़्यादा पतली है ना ही बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी बनी है, एकदम परफेक्ट बनी है। ये देखिए, आप इसे चावल, पराठा, रोटी, जीरा राइस, पुलाव किसी के साथ भी खाइए, सबके साथ बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगेगी। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है और बस अब हम इसे सर्व कर लेंगे। मैं आपको आगे तोड़ कर भी दिखाऊंगी कि इतने अच्छे से ये mutton जो है हमारी पकी है। फ्रेंड्स, आपको आज की ये receipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको muttoncurry की ये मज़ेदार सी receipe कैसी लगी। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की रोज़ एक नई receipe लेकर आते हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं न्यू receipe अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो मिलते हैं बहुत जल्द आपके साथ एक नई receipe के साथ, तब तक बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।